नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन लेकर आया हूँ। आप आधार कार्ड के ई के वाई सी के माध्यम से आय प्रमाण पत्र घर बैठे बना सकते हैं, बिना किसी डिजिटल सिग्नेचर या किसी रिकॉर्ड के। चलिए वीडियो शुरू कर रहे हैं दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। गूगल पे M P E district type करते हैं, एम पी डिस्ट्रिक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों ये ऊपर वाले ऑप्शन एम पी डिस्ट्रिक्ट, जैसे ही उस पर आप क्लिक करेंगे एक नया पेज ओपन हो जाता है। इसमें इसको क्लोज कर देना है नोटिफिकेशन को। उसके बाद सिटीजन लॉगिन, सिटीजन लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सिटीजन लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे एक नया पेज ओपन हो जाएगा। उसमें आय, जाति, निवास, जन्म प्रमाण पत्र आदि को आप अपने घर बैठे सिस्टम से बना सकते हैं। आज मैं आप लोगों को आय प्रमाण पत्र को घर बैठे आप आधार के वाई सी के माध्यम से किस प्रकार बना सकते हैं उसके बारे में आज मैं बता रहा हूँ। आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा, जिससे कि आपको यह वीडियो सम आय प्रमाण पत्र बनाने की विधि आपको समझ में आ जाए। सिटीजन लॉगिन करने के लिए अपना मोबाइल नंबर डालिएगा, कोई भी मोबाइल, ये वो मोबाइल नंबर आप डालिएगा जो आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड हो। ये देखिए दोस्तों, ओ टी पी चला गया मोबाइल में। जब तक ओ टी पी नहीं आता है तब तक हमको ओ टी पी आने तक प्रतीक्षा करनी होगी। वेरीफाइड कर देते हैं। जैसे उसको वेरीफाइड कर देते हैं, इसमें ऊपर मांग रहा आधार कार्ड नंबर। सबसे पहला ऑप्शन आधार कार्ड नंबर का है, उसमें अपना आधार कार्ड नंबर डालिएगा।
ये आपके द्वारा दिया गया मोबाइल नंबर आधार कार्ड से मैच नहीं किया है, इसमें कोई ना कोई अभी त्रुटि है, इसलिए पुनः दूसरे मोबाइल नंबर से लॉगिन करेंगे जो आधार कार्ड से रजिस्टर, और वो मोबाइल आपके पास में होना चाहिए क्योंकि उसमें वेरिफिकेशन का कोड आता है, वो कोड इसमें डालना पड़ता है, तभी जाके आप aay praman patra बना पाएंगे। ये कैप्चा कोड डालने के बाद क्लिक कर देते हैं। इसका सर्वर धीमी गति से चलता है। कृपया जब तक आपका ओटीपी नहीं आ जाता, वेरीफाइड नहीं हो जाता, तब तक विंडो क्लोज नहीं करिएगा। यह ओटीपी आ गया, वेरीफाइड कर दिए। अब ऊपर वाले ऑप्शन पे आधार कार्ड नंबर डालना है, आप अपना डालिएगा। इसमें दोस्तों आधार कार्ड में मोबाइल नंबर डाला होना अनिवार्य है। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर नहीं डाला है तो आप aay praman patra नहीं बना, बन, नहीं बना सकते हैं। इसलिए अगर नहीं डाला आपके आधार कार्ड मोबाइल नंबर तो आधार सेंटर पे जाके अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट करवाइए, करवा लीजिएगा, जिससे कि आप घर बैठे बहुत सी सेवाओं का लाभ उठा सकें। इसमें आधार कार्ड नंबर डालते हैं। जैसे ही आधार कार्ड नंबर डाल देंगे उसके बाद गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। ये देखिए ओटीपी चला गया है।
जैसे मोबाइल पे ओटीपी आ जाता है उसको वेरीफाइड करके आगे बढ़ें। जय दोस्तों, जैसे ही आप ओटीपी वेरीफाइड कर देंगे ये ऑटो फिल हो जाएगा। ये जो आपका फॉर्म है ऑटो फिल, कुछ ही कॉलम को आप फिलअप करना है। कैटेगरी हो गई, एज हो गया, मेल फीमेल, गरीबी रेखा के अंतर्गत आते हैं कि नहीं आते हैं तो ठीक है, नहीं आते तो कोई बात नहीं। या मदर्स नेम, व्हाट्सअप नंबर आप अपना डालिएगा। नीचे मेल आईडी अगर आपके पास अवेलेबल हो तो मेल आईडी डाल दीजिएगा, और नहीं है तो कोई बात नहीं, कोई कंपलसरी नहीं है डालना मेल आईडी, अगर हो अवेलेबल हो तो ही डालिएगा। उसके बाद ज़िला, आप जो ज़िले के रहने वाले हैं वो ज़िला सेलेक्ट करिए। तहसील, वार्ड, सतना, वार्ड नंबर जो आपका लगता हो वो वार्ड नंबर डालिएगा। इसके पहले आपने aay praman patra बनवाया था नहीं, कितने का बनवाना है, पच्चीस हज़ार का। इसमें दिखा आपको कोरियर के माध्यम से आपको aay praman patra मंगवाना है, नहीं। इसमें आपका विवरण, आपके पास कितनी ज़मीन है, कितने कहाँ, कितना पे कितना लाभ होता है ज़मीन से, उसके बारे में इसमें विवरण देना है। घर में कितने सदस्य हैं, ज़मीन नहीं है तो नहीं लिख देंगे। उसके बाद यहाँ जीरो जीरो, मेरा व्यवसाय मजदूरी है, मजदूरी लिख देते हैं, यानी लेबर। aay praman patra पच्चीस हज़ार का हमको बनवाना है। गृह संपत्ति से कोई भी आय नहीं होती। सबसे पहले इसमें पत्नी का नाम, आगे वाइफ लिख देंगे। उसके बाद अपने बच्चों का नाम, जिनकी शादी हो गई तो बच्चों का नाम लिखेंगे, अन्यथा अगर शादी नहीं हुई तो उनके पिताजी के नाम से बनेगा, या वो अपने नाम से बनवाना चाहते हैं तो ये पूरे कॉलम भरना कोई अनिवार्य नहीं है।
जैसे ये कॉलम आप फिलअप कर लेंगे, इसका हस्ताक्षर सत्यापन आधार के बेस से हो गया है, ऑटो डेबिट हो, हो जाता है अपने आप। उसको सबमिट बटन पर क्लिक करते ही ये प्रिंट पेज ओपन हो जाता है। इसके बाद ये प्रिंट करके आप अपने अपने सिस्टम पे रख लेना है, जिससे कि टारगेट डेट पर आपका अब रजिस्ट्रेशन नंबर आसानी से प्राप्त हो सके। ये आय प्रमाण पत्र बनाने का प्रिंट आउट है कि हमने आवेदन कर लिया, अतः हम हमारा आवेदन सफल रहा है। इसको पीडीएफ पर प्रिंट करके अपने सिस्टम पे सेव कर लीजिएगा या स्क्रीनशॉट लेकर अपने मोबाइल पे, जिससे कि जिस तारीख को आपका आय प्रमाण पत्र अवेलेबल हो तो आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड की विधि भी, डाउनलोड किस प्रकार करना है आपको इसी वीडियो में पता चल जाएगा। ये प्रिंट है एक्नॉलेजमेंट का। इसमें दोस्तों देखिएगा ये निःशुल्क आय प्रमाण पत्र जो निःशुल्क बनाया जा रहा है, इसके माध्यम से घर बैठे आप बना सकते हैं अपने सिस्टम के माध्यम से। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो। ये देखिए दोस्तों, उसके बाद हम आपको ये बता रहे हैं कि आपको आवेदन की स्थिति किस प्रकार चेक करनी है। जो आपका आवेदन नंबर है उसको कॉपी या लिख देंगे, कॉपी कर लिए। उसके बाद आवेदन संख्या खोजे पे आवेदन की स्थिति जाने, कंट्रोल भी से पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद कैप्चर कोड डालने के बाद सबमिट या सर्च पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही सर्च पर अपन क्लिक कर देंगे, ये देखिए आठ नौ दो हज़ार बीस को टारगेट डेट दिया है, अभी पेंडिंग पे है। आपको अगर वो करवाना है, जारी जब हो जाए तो आपको किस प्रकार निकालना है उसको व्यू पर जाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये तीन तीन पेज दिए हुए हैं। तीन पेज के अलावा चौथा पेज अपने आप आ जाएगा। जैसे ही आपका ये आय प्रमाण पत्र जारी हो जाएगा।
यह प्रिंट है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आपका आय प्रमाण पत्र बन जाता है तो आप अपना सिटीजन लॉगिन लॉग आउट कर दीजिएगा। इसमें बहुत सारे प्रमाण पत्र दिए हुए हैं दोस्तों। अगले वीडियो में हम आपको निवास प्रमाण पत्र किस प्रकार बनाया जाता है उसके बारे में जानकारी देंगे। धन्यवाद।